चलिए खबरों में आगे बढ़ते हैं और madhya pradesh में होने वाले त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग ने बड़ा फैसला लिया है। अब तक एक मतदान केंद्र पर एक मतपेटी रखने का नियम है। वर्तमान में हर मतदान केंद्र पर मतदाताओं की संख्या ज्यादा होने की संभावना को देखते हुए इन निर्देशों में बदलाव किया जा रहा है। अब पंचायत चुनाव में एक मतदान केंद्र पर 500 तक वोटर होने पर एक बड़ी मतपेटी रखी जाएगी। एक पोलिंग बूथ पर वोटर्स की संख्या 501 से 700 तक होने पर एक और बड़ी पेटी और एक छोटी मत पेटी रखी जाएगी। वहीं 700 से ज्यादा मतदाता होने पर दो बड़ी मत पेटी दी जाएंगी। और राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव राकेश सिंह ने सभी कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारियों को निर्देश दे दिए हैं। खबर ग्वालियर से है, जहां केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से बड़ी संख्या में समर्थकों ने मुलाकात की। निकाय चुनाव में टिकट के लिए जय विलास पैलेस में समर्थकों की भीड़ लग गई और मुरैना, भिंड, ग्वालियर, दतिया समेत कई जिलों से कार्यकर्ता पहुंचे। BJP के तमाम जो लोग हैं वो इस दौरान नजर आए। देवास में मतदाता जागरूकता करने के लिए निर्वाचन आयोग ने मैराथन दौड़ का आयोजन किया और निर्वाचन आयोग के निर्देश पर जिला प्रशासन ने नगर निगम के सहयोग के साथ मतदाता जागरूकता मैराथन का आयोजन किया है। मैराथन में युवाओं से लेकर महिला और बुजुर्गों ने बढ़ चढ़कर के हिस्सा लिया। नगर निगम आयुक्त विशाल सिंह ने जिले के तमाम अधिकारियों के साथ मिलकर हरी झंडी दिखाकर मैराथन का शुभारंभ किया है। वहीं सात किलोमीटर लंबी मैराथन दौड़ देवास के अलग अलग इलाकों से होती हुई सयाजी गेट पर खत्म हुई है।
सात किलोमीटर की दौड़ है, इसे क्रीड़ा भारती देवास करा रही मतदान को जागरूकता करने के लिए।
मतदान को जागरूक करने के लिए ना। ये कहाँ से शुरू हुई और कहाँ खत्म हो रही है ये?
ये सयाजी द्वार से शुरू हुई और घूमकर सयाजी द्वार पर खत्म हुई। सात किलोमीटर की मैराथन है।
madhya pradesh में नगरीय निकाय चुनाव की घोषणा हो चुकी है, लेकिन छिंदवाड़ा का महापौर कौन होगा इसके लिए अभी तक किसी भी दल ने अपने पत्ते नहीं खोले हैं। नगर निगम छिंदवाड़ा में BJP और Congress के घोषित होने वाले कैंडिडेट्स पर सबकी निगाहें हैं। टिकट पाने के लिए उम्मीदवार राजधानी भोपाल का चक्कर लगा रहे हैं। Congress और BJP से जुटे कई नेता अपनी दावेदारी पेश कर जीत का दावा कर रहे हैं। तो ये अब टिकट की रेस और भी ज्यादा मुश्किल होती चली जा रही है, क्योंकि जितने पद हैं उससे ज्यादा नॉमिनेशन फाइल करने के लिए जो दावेदारी है वो अलग-अलग नेताओं के द्वारा पेश की जा रही है। और जाहिर तौर पर इसके लिए जो बड़े नेता हैं, कैबिनेट मंत्री हैं और तमाम जो मंत्री हैं उनके पास तक ऐसे सामने जो है अपने जो जानकारी है वो पहुंचाई जा रही है और बाकायदा दावेदारी पेश की जा रही है।